हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप लोगों के बीच बात करने वाले हैं bihar ITI के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बताने वाला हूँ आप लोगों को कि bihar ITI का जो भी ऑनलाइन फॉर्म 2022 में आने वाली है वो कब जारी किया जाएगा, कब से आप लोग ऑनलाइन इस फॉर्म को फिलअप कर सकेंगे। यदि आप लोग 2021 में इस बार एडमिशन नहीं ले पाए हैं तो आप लोग 2022 में इसका फॉर्म कैसे फिलअप कर सकेंगे और कब इसका यहाँ पे ऑनलाइन फॉर्म का तिथि जारी किया जाएगा, कब से आप लोग इस फॉर्म को फिलअप कर सकेंगे और कब तक आप लोगों का काउंसलिंग डेट जारी किया जाएगा और एग्ज़ाम कब लिया जाएगा, ये सारी जानकारी आज की इस वीडियो में देखने को मिलेगा। इसलिए यदि आप लोग bihar ITI करना चाहते हैं तो आप लोग वीडियो कंप्लीट देखिएगा और चैनल पर नए आए हुए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना ताकि हमारे द्वारा इसी तरह से Knowledge वीडियो आप लोगों के पास तुरंत पहुँचती रहे। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों बता दें कि जी भी जिस भी स्टूडेंट ने 2021 में bihar ITI के लिए ऑनलाइन आवेदन दिए थे और अपना एंट्रेंस कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन को पास आउट किए थे, तो आप लोगों का रैंक अच्छा नहीं होने के वजह से आप लोग हो सकता है काउंसलिंग नहीं करा पाए होंगे और एडमिशन इस बार नहीं ले पाए होंगे। तो आप लोगों को कैसे एडमिशन लेना है, तो आप लोगों को अच्छे से पढ़ाई करके आप लोगों को एग्ज़ाम एंट्रेंस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्सों को पास करना है। तो चलिए देखते हैं कि 2022 में जो इसका फॉर्म आने वाला है वो कब तक आप लोगों को देखने को मिलेगा, कब तक इसका ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करने को जारी किया जाएगा। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि bihar ITI यानी कि bihar ITI का जो भी फॉर्म निकाला जाता है उससे पहले बिहार में जो भी बोर्ड का एग्ज़ाम होता है, जैसे मैट्रिक का एग्ज़ाम हो रहा है अभी फ़िलहाल में तो अभी हुआ नहीं है, जब ये हो जाएगा फरवरी, 14 फरवरी से मैट्रिक का एग्ज़ाम स्टार्ट है। 14 फरवरी से एग्ज़ाम होने के बाद जैसे ही इसका समय समाप्त हो जाएगा एग्ज़ाम का और इसका जो भी है रिज़ल्ट जारी किया जाएगा मार्च और अप्रैल के महीने में। तो इस बीच रिजल्ट जारी करने के बाद bihar ITI का फॉर्म निकाला जाता है। तो जिस भी बच्चे ने नए आए यहाँ पे बोर्ड के द्वारा दस टेंथ पास आउट होते हैं तो वो बच्चे bihar ITI का ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर सकता है। तो इसीलिए यहाँ पे जब एग्ज़ाम हो जाता है तभी ये फॉर्म ऑनलाइन फिलअप करने का जारी किया जाता है। तो आप लोगों को ये जो देखने को मिलेगा इसका ऑनलाइन फॉर्म का जो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। तो इसका जो भी 2022 में डेट है वो फोर्थ वीक में मई, यानी कि मई के महीने में आप लोगों को 2022 में मई के महीने में फोर्थ यहाँ पे फोर्थ वीक में आप लोगों को एप्लीकेशन का स्टार्ट हो जाएगा डेट फॉर्म भरने का। तो आप लोग ऑनलाइन फिलअप कर सकेंगे। तो दोस्तों यदि आप लोगों को ऑनलाइन फिलअप फॉर्म करने का नहीं आता है तो आप लोग हमारे वीडियो देख सकते हो, पहले से ही इसका वीडियो बना दिया गया है, तो आप लोग चैनल पर जाकर इसका वीडियो देख सकते हो। और बता दें इसका जो लाइफ लास्ट डेट रहेगा ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करने का, तो लास्ट वीक ऑफ जून, यानी कि लगभग यहाँ पे फोर्थ वीक के से लेकर और लास्ट वीक से जून 2022 तक के बीच में आप लोगों को फॉर्म फिलअप करने का डेट दिया जाएगा। तो इसके लिए आप लोगों को पेमेंट का भी ऑप्शन दिया जाएगा, कुछ समय दिया जाएगा लास्ट वीक जून ऑफ 2022 में पेमेंट करने का। तो यदि आप लोग इसमें करेक्शन भी करना चाहेंगे तो उसका भी डेट अलग से दिया जाएगा, लास्ट वीक ऑफ जून 2022। ये मैं आप लोगों को लगभग के आधार पर बता रहा हूँ, हो सकता है इससे पहले भी जारी किया जा सकता है या बाद में भी जारी किया जा सकता है। जैसे कि 2020 में ये जारी किया जा गया था और 20 और 21 के आधार पर मैं ही आप लोगों को बता रहा हूँ। तो आप लोग ये गारंटी के गारंटी मैं नहीं दे रहा हूँ आप लोग को कि यही डेट को ही आप लोगों को देखने को मिलेगा bihar iti का फॉर्म, नहीं, ऐसा नहीं है। आप लोगों को मैं कुछ यहाँ पे जानकारी शेयर कर रहा हूँ, जो भी यानी कि प्रीवियस ईयर्स में जो भी ऑनलाइन फॉर्म निकाला गया था उसी के आधार पर मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो आप लोग जैसे इस फॉर्म को फिलअप कर लेते हैं तो सेकेंड वीक में आप लोगों को जुलाई में, यानी कि सेकेंड वीक जुलाई में सेकेंड वीक के अंदर आप लोगों को इसका एडमिट कार्ड भी देखने को मिल जाएगा। एडमिट कार्ड जैसे ही आप लोगों को आ जाता है तो आप लोगों का जो एग्ज़ाम डेट रहे वो आप लोगों को फोर्थ वीक ऑफ जुलाई में आप लोगों को एग्ज़ाम का डेट रहेगा और एग्ज़ाम देना होगा। तो आप लोगों को तैयारी कैसे करनी है, तो आप लोगों को जो भी टेंथ क्लास का यहाँ पे सिलेबस होता है उसी से आप लोगों को सारा क्वेश्चन किया जाता है। तो आप लोग उसी से तैयारी कीजिए अच्छे से, तभी आप लोग अच्छे से एग्ज़ाम निकाल पाइएगा। और बता दें कि आप लोगों का जो भी रिज़ल्ट देखने को मिलेगा, यदि आप लोग एग्ज़ाम पास आउट कर लेते हो तो आप लोगों को सेकेंड वीक अगस्त में इसका रिज़ल्ट भी देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों आप लोगों को सबसे पहले तो आप लोगों को टेंथ क्लास का जो भी सिलेबस होता है वो आप लोगों को अच्छे से पढ़ाई कर लेनी है, क्योंकि टेंथ क्लास से ही सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो वहाँ से आप लोगों को अच्छे पढ़ाई करनी है अच्छे से, तभी आप लोग अच्छा रैंक ला सकते हो। अच्छा रैंक यदि लाएगा तो तभी आप लोगों को अच्छा ट्रेड भी मिलेगा। तो यदि आप लोग अच्छे रैंक नहीं लाते हो तो आप लोगों को वहाँ पे admission लेने भी परेशानी हो सकती है। इसीलिए काउंसलिंग भी लास्ट में होता है जिस भी स्टूडेंट ने अच्छे से रैंक नहीं लाता है। तो इसीलिए आप लोग अच्छे से तैयारी कीजिए और अपना काउंसलिंग करा के admission ले पाइएगा। तो दोस्तों यदि आप लोग भी उनमें से एक हैं जो 20 या 21 में admission नहीं ले पाए थे स्टूडेंट, तो आप लोग तैयार रहिए, 2022 में आप लोगों को नया फॉर्म देखने को मिलेगा और ऑनलाइन फिलअप कर दीजिएगा। फिलअप करने के बाद जो भी डेट दिया जाएगा उसके अनुसार आप लोगों को एग्ज़ाम देना है और तैयारी करना है। तो आप लोग को इस तरह से आप लोगों को एग्ज़ाम देनी है और यहाँ पे इस तरह से जारी किया जाएगा bihar iti का फॉर्म। तो दोस्तों I hope कि वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और Bell notification को ऑन करें ताकि हमारे द्वारा इसी तरह से Knowledge वीडियो आप लोगों के पास तुरंत पहुंचती रहे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।